Good morning class nine chapter third परमाणु एवं अणु या एटम्स एंड molecules. तो इसमें आप पढ़ेंगे, आपने लास्ट तक पढ़ा था, हम हमारे चारों तरफ़ पदार्थों को देखते हैं। हम पढ़ेंगे कि जो हमारे चारों तरफ़ पदार्थ हैं अकॉर्डिंग टू महर्षि कणाद के अनुसार यदि हम इन पदार्थों को तोड़ते हैं तो हमें छोटे छोटे कण मिलते हैं। कब तक मिलते हैं? तो उन्होंने कहा जब तक हम तोड़ते हैं, एक ऐसा समय आता है फिर वो पदार्थ टूटता नहीं है और वो जो कण हमें मिलता है जिसे हम नहीं तोड़ सकते उसे हम क्या कहते हैं? उसका नाम हमने क्या दिया? परमाणु। क्या दिया हमने? उसका नाम एक अवाज्य कण का दिया जिसको हमने परमाणु कहा। ठीक है, फिर इस पर कई विस्तार चर्चा हुई। लास्ट में ये बोला गया कि हाँ, एक ऐसा आपका कण जो अविभाज्य जिसे अब नहीं तोड़ा जा सकता, परमाणु का नाम दिया। और 18 शताब्दी के अंत तक वैज्ञानिकों ने तत्वों और यौगिकों के बीच में भेद भी समझ लिया था कि तत्व क्या होते हैं और यौगिक क्या होते हैं। और इस बात को समझाने के लिए आपके L N L Antoine Liger Lavoisier ने आपको एक केमिकल रिएक्शन में आपको दो नियम दिए। पहला नियम था संयोजन का और दूसरा क्या था? स्थिर अनुपात का। तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या होता है कि द्रव्यमान संरक्षण के अनुसार किसी भी रासायनिक अभिक्रिया अभिक्रिया में द्रव्यमान का ना तो सर्जन होता है ना ही विनाश होता है। मतलब ना ही हम इसको बनाते हैं ना ही तोड़ते हैं, बट एक रूप से दूसरे रूप में चेंज करते हैं। सेकंड था स्थिर अनुपात का नियम। स्थिर अनुपात का नियम में क्या था कि किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमान के अनुपात में ही विद्यमान होंगे। मतलब कोई भी तत्व किसी लेते हो, कोई यौगिक में तत्व लेते हो तो वो उस यौगिक में एक निश्चित अनुमान में होगा, चाहे वो यौगिक आप प्रयोग करें कोई और। तो इन सारी बातों के बाद एक साइंटिस्ट है जॉन डाल्टन, जिनकी ये बायोग्राफी है, उनके बारे में उन्होंने इस परमाणु के आपके सिद्धांत के बारे में बोला। बोला सबसे पहले कहा डाल्टन के अनुसार सभी द्रव परमाणुओं से निर्मित होते हैं, इन्हें आगे नहीं तोड़ा जा सकता, इनके रासायनिक और फिजिकल और केमिकल सेम होते हैं, अलग अलग के परमाणु के द्रव्यमान रासायनिक गुण अलग अलग होते हैं और इनको परस्पर छोटी संख्या के अनुपात में संयोग कर निर्मित किया जा सकता है। मतलब यदि आप अलग अलग तत्वों के परमाणु को अलग अलग उसमें जोड़ सकते हैं और इनकी सापेक्ष संख्या प्रकार निश्चित होता है, ये डाल्टन ने बताया।
फिर आता है कि हाँ आखिर परमाणु क्या है? परमाणु वो है जिसे हम आगे नहीं तोड़ सकते, या कह सकते हैं बेस है, इकाई है। जिस तरह एक मकान बनने में सबसे छोटी इकाई ईंट से बनता है, उसी तरह आप कह सकते हैं कि परमाणु वो सबसे छोटी इकाई है। परमाणु बहुत ही छोटे होते हैं, जो कि कल्पना और तुलना कर सकते हैं कि छो, बहुत छोटे होते हैं, लाखों में एक होते हैं, जो एक मीटर किसके बराबर होता है? टेन की पावर नाइन नैनोमीटर के बराबर। फिर उसके बाद आते हैं कि विभिन्न तत्वों के परमाणु के आधुनिक प्रतीक क्या थे, मतलब जितने भी तत्व थे उनको हम कैसे बताते थे कि ये तत्व हैं, क्या था, तो उसके लिए एक निश्चित मात्रा इंगित कर रखी थी कि परमाणु को प्रदर्शित करेगा। और बर्जिलियस ने इन प्रतीकों का सुझाव दिया कि उन तत्वों के नामों के एक या दो अक्षर से प्रसिद्ध आपका शो होगा। बर्जिलियस साइंटिस्ट ने बताया कि यदि तत्वों को आपको बताना है तो जिस तत्व का जो नाम है उसके दो अल्फाबेट से हम उसका बता सकते हैं। फिर कुछ ऐसे तत्व थे जिनका नाम उनके अल्फाबेट से शो नहीं था, तो वो वो तत्व थे जो जहां से उनकी उत्पत्ति हुई, जैसे आयरन और आपका कैल्शियम, पोटेशियम, जो कि अपने उत्पत्ति के नाम के कारण जाने जाते हैं। फिर इन सबको आपके उसने बताया। आईयूपीएसी ने international union of pure and applied chemistry ने भी इनको बताया कि हाँ, इनके इन्हीं नामों को हम आगे तक प्रयोग करेंगे। फिर ये आपका सारणी आ जाती है, इस सारणी को आपको कॉपी में लिखकर याद करना है। फिर नेक्स्ट आता है आपका परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान का मतलब होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। जब किसी atom की संरचना को देखते हैं तो इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ घूमते हैं और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उसके बीच केंद्रक में विराजमान होते हैं। फिर आया कि कैसे परमाणु के द्रव्यमान को हम बताएंगे, तो उसने कहा परमाणु के द्रव्यमान को बताने के लिए उन्होंने एक इकाई ले ली कार्बन ट्वेल्व, क्योंकि कार्बन बारह उसका समस्थानिक है। तो उन्होंने कहा किसी भी परमाणु के, के लिए आपको बताने के लिए कि उसका कितना द्रव्यमान है, वो उस परमाणु के द्रव्यमान के एक बटा बारहवें के भाग के अनुपात को बताएगा। ये इसका फॉर्मूला था। ये कुछ ऐसे तत्व हैं जिनके द्रव्यमान दिए गए हैं। परमाणु किस प्रकार अस्तित्व में रहते हैं? स्वतंत्र रूप से आपके परमाणु नहीं रह सकते, तो ये आपके आयन बनाते हैं। आयन आपको पता होना चाहिए, आयन वो होते हैं जिनके ऊपर प्लस या माइनस का साइन होता है। या तो प्लस मतलब उन्होंने लिया है, माइनस मतलब या उन्होंने दिया है। Okay student.